दोस्तों क्या आपको पता है कि गाड़ियों का टायर हमेशा काले रंग का ही क्यों होता है? सिम कार्ड का एक कोना कटा हुआ क्यों होता है? आखिर इंडियन रेलवे ट्रेन में एक दिन के मूवी शूट करने का कितने रुपए चार्ज करती है? और अक्सर ही एटीएम रूम में एसी क्यों लगाए जाते हैं? नमस्कार दोस्तों, Facts Hacker में आपका बहुत स्वागत है। फैक्ट नंबर 7। दोस्तों क्या आपको पता है कि जब भी आप रात में या फिर अंधेरे में फ्लैश के साथ किसी का फोटो क्लिक करते हैं तो आंखें लाल क्यों दिखाई देती है? दोस्तों दरअसल ऐसा इसलिए क्योंकि आंखों की पुतली सिर्फ एक खोखला भाग होती है और फ्लैश के बिल्कुल सीधा जलने के कारण आंखों के पीछे का रक्त दिखाई देता है। वजह यही है कि आंखें लाल दिखाई देती हैं। फैक्ट नंबर 6। दोस्तों क्या आपको पता है कि एटीएम रूम के अंदर अक्सर ही एसी क्यों लगाई जाती है? अगर आप भी यही सोच रहे होंगे कि यह पब्लिक की अच्छी व्यवस्था के लिए है तो आप भी धोखे में हैं। दोस्तों दरअसल एटीएम रूम के अंदर एसी पब्लिक और गार्ड के लिए नहीं है बल्कि खुद एटीएम मशीन के लिए ही लगाई जाती है। दरअसल एटीएम मशीन दिन भर प्रोसेस का काम करता है और कई बैंकों से कनेक्ट कर डेटा को ट्रांसफर करता है, जिस वजह से मशीन बहुत ही ज्यादा हीट हो जाती है और इस वजह से ही एटीएम मशीन को ठंडा रखने के लिए वहां एसी लगाया जाता है, वरना ये पब्लिक के लिए होता तो पंखे से ही पूरा काम चल जाता। फैक्ट नंबर 5। दोस्तों ये तो आपको पता ही होगा कि बारहसिंघा यानी रेनडियर की लड़ाई कितनी ज्यादा खतरनाक होती है, जिसमें कमजोर रेनडियर अक्सर ही मारा जाता है और कई दफा तो ऐसा भी होता है जब दो रेनडियर की लड़ाई से सींग फंस जाने के कारण कमजोर रेनडियर का सिर ही धड़ से अलग हो जाता है, जिसे रेनडियर अपने सिर पर लेकर पूरी जिंदगी घूमता है। अब पछता के भी क्या ही फायदा। फैक्ट नंबर 4। दोस्तों आपने अक्सर ही देखा होगा कि सिम कार्ड का एक कोना कटा हुआ होता है, लेकिन क्या आपने कभी सोचा कि आखिर ऐसा ही क्यों? क्या सिम को काटना जरूरी था? दोस्तों दरअसल सिम का एक कोना कटा होने का सबसे बड़ा कारण ये है कि उसे कभी भी उल्टे तरीके से नहीं लगाया जा सकता, वरना तो कई बार इसे लोग उल्टा भी लगा ही देते थे। क्या आप इसके बारे में पहले जानते थे? अगर नहीं तो यार चैनल को अभी सब्सक्राइब जरूर कर लें। फैक्ट नंबर 3। दोस्तों क्या आपको पता है कि ऑडी कार के लोगों में यह 4 रिंग्स क्यों बने होते हैं? अगर नहीं तो चलिए जानते हैं। दोस्तों वैसे तो दिखने में ऑडी का लोगो बहुत ही सामान्य सा लगता है जो 4 गोलों से बना हुआ है, लेकिन इसके पीछे एक बेहद ही खास वजह है। दरअसल यह 4 ब्रांड कंपनीज ऑडी, हॉच, DKW और वांडरर के एक होने से ऑटो यूनियन बना है, जिसे आज हम ऑडी के नाम से जानते हैं। फैक्ट नंबर 2। दोस्तों वैसे तो फिल्मों में कई सारे ट्रेन सीन्स भी दिखाए जाते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि आखिर इंडियन रेलवे ट्रेन में एक दिन के मूवी शूट करने का कितने रुपए चार्ज करती है? अगर नहीं तो चलिए जानते हैं। दोस्तों क्योंकि किसी मूवी को पूरा शूट होने में 2 से 2.5 महीने लग जाते हैं और ट्रेन में भी कई दिनों तक शूट चलती है, जिसका इंडियन रेलवे सन 2015 में मिली एक जानकारी के अनुसार 4,75,000 रुपए चार्ज करती थी। फैक्ट नंबर 1।
दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा कि आखिर सभी टायर्स का रंग हमेशा काला ही क्यों होता है? अगर नहीं तो चलिए इसके पीछे की वजह पता करते हैं। दोस्तों, दरअसल टायर के काले होने के पीछे एक बहुत ही बड़ा साइंटिफिक रीजन है। ये तो आपको पता ही होगा कि टायर रबर से बनाए जाते हैं और रबर हल्के पीले रंग के होते हैं और केवल साधारण रबर से टायर बनाने में वह बहुत ही जल्दी खराब हो जाएंगे। इसलिए ही रबर को मजबूत बनाने के लिए उसमें कार्बन मिलाया जाता है ताकि वह काफी मजबूत रहे और रबर कार्बन से मिलकर काले रंग में बदल जाता है। वजह यही है कि टायर्स हमेशा काले रंग के ही होते हैं। दोस्तों, खैर क्या आपको पता है कि कैदियों को हमेशा सफेद रंग के ही कपड़े क्यों पहनाए जाते हैं? अगर नहीं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको टेक्नोलॉजी, साइंस और वर्ल्ड से जुड़े ऐसे ही मजेदार इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलता रहे।